नमस्कार दोस्तों दोस्तों रांची झारखंड से एक व्यूअर ने अपने घर का प्लान भेजा है और साथ में व्हाट्सअप मैसेज भी है। गुरुजी मैं रांची झारखंड से हूँ, नाम भी उन्होंने लिखा ही है। घर में अकाल मृत्यु होता रहता है और हर पीढ़ी में एक ही वंश चलता है, बाकी सबकी अकाल मृत्यु हो जाती है, कोई काम सफल नहीं हो पाता है। मतलब घर में अकाल मृत्यु आती है, वंश में एक ही आदमी बचता है जो वंश चल सके और बाकी सबकी अकाल मृत्यु होती है और कोई काम सफल नहीं हो पाता, तो आर्थिक स्थिति भी खराब है। और ये उनके घर का उनने प्लान भेजा है, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, प्लान इतना ही आया है मेरे पास। और अब इन्होंने लिखा है ये पूरब हुआ, मुझे ये मान लेते अपन की दीवार सीधी है, मतलब तिरछी नहीं होगी। यदि तिरछी हो तो फिर ये इसका अग्नि कोण बड़ा और ये दबा हुआ है, तो अपन मान लेते हैं दीवार सीधी होगी, ठीक। पर ये जरूर कट होगा, तो इस कट से इतनी कोई दिक्कत नहीं है। जो तिरछा कट कभी अच्छा नहीं था, ये कट यूँ रहे तो अच्छा रहता है, तिरछा कट कभी नहीं होना चाहिए। अब ये लिखते हैं हॉल रूम से दो फीट नीचे जाने का या गली और है, तो ये जो है मतलब ईशान कोण तो ये हो गया नॉर्थ ईस्ट ईस्ट, इससे दो फीट नीचे आइए। और रूम एक दो तीन रूम चेंज नीचे है, ये दो फीट और ये थोड़ा ऊंचे होंगे तो ये चेंज नीचे है इससे, ठीक है ना। ये इनको लगता है भूत घर है यहाँ पर, कुछ साया है, कुछ ऐसा उनको लगता है यहाँ पर। यहाँ किचन है, उत्तर में किचन है और ये हिस्सा आगे बढ़ा हुआ है इस तरीके से। तो ये भी रूम है चार नंबर, चार नंबर रूम जो है छः इंच ऊपर, यानी ये जो है छः इंच ऊपर है। इसके बाद इनका कहना है दो फीट, ये जो बाथरूम है दो फीट ऊपर है और SEPTIC TANK यहाँ पर है, यानी SEPTIC TANK दक्षिण में आ गया। और मुर्गी फार्म और मुर्गी मुर्गी ऊपर है और, और आंगन से दो फीट नीचे मुर्गी फार्म है। इस आंगन से दो फीट नीचे मुर्गी फार्म है। अब देखिए यहाँ से लगभग चार फीट नीचे हो गए। देखिए ईशान अकाल मृत्यु उसी घर में होती है जिस घर के अंदर दो या दो से अधिक वास्तु दोष होते हैं। वो दोनों दोष एक होना चाहिए साउथ वेस्ट में और एक होना चाहिए नॉर्थ ईस्ट में। सिर्फ एक जगह होगा नॉर्थ साउथ वेस्ट में तो गंभीर बीमारियां होंगी और बच जाएगा, पर साउथ ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में भी दोष होगा तो ऐसे घरों में अकाल मृत्यु, आत्महत्या, अनहोनी, दुर्घटना, कोई भी कारण बनता है, होता है। इनका ये हिस्सा चार फीट नीचा है, ये हिस्सा ऊंचा है, तो ईशान कोण ऊंचा नहीं होना चाहिए, कटा घटा गोल ये नहीं होना चाहिए। इनका ऊंचा भी है और साथ में इसके कारण घट भी गया है, तो ईशान कोण गंभीर रूप से खराब है इनका। और इधर ये जो है काफ़ी ये ज़्यादा है। और दूसरी बात आप देखिए कि ये बीच का गड्ढा यानी सर्वनाश करता है, क्योंकि ये छः इंच ऊंचे है, ये ऊंचा है, ये बीच में गड्ढा है। अब बीच का गड्ढा, मध्य का गड्ढा किसी घर में भी हो, आंगन के रूप में, किसी रूप में भी हो, वो बहुत खर्चा कराता है।
आर्थिक स्थिति बहुत खराब रखता है। एक द्वार ठीक है, ये भूत घर लिखते इसका मतलब ऐसा लगता है कि ये सेप्टिक टैंक यहाँ पर है। अब इस सेप्टिक टैंक के कारण क्या होता होगा, इस जगह पर, इस जगह पर ह्यूमिडिटी रहती होगी, कोई लीकेज होगी, कुछ होगा, यानी यहाँ का जो कमरा है इसकी पपड़ियाँ निकल रही होंगी, सीलन होगी। ऐसी स्थिति जब होती है तो ऐसे घर में, ऐसे रूम में जहाँ कोई सेप्टिक टैंक यहाँ है ना, इसलिए पॉसिबल, हंड्रेड परसेंट पॉसिबल, इस घर में, इस रूम में इनको लगता हो यहाँ कोई साया है, है ना, और साया मतलब नकारात्मक ऊर्जा का ऐसी फीलिंग्स आती है कि यहाँ भूत प्रेत कुछ ऐसा है। ऐसा होता नहीं है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। ये तो घर में काफ़ी दोष है, इसलिए इनको अब यहाँ पर सीलन वीलन हटा दें करें, इस पर उससे सिर्फ इतने फर्क पड़ेगा, भूत प्रेत के साय का महसूस नहीं होगा, पर ये दोष है इसमें। ये सेप्टिक टैंक यहाँ पर है तो इस मतलब घर की महिलाएं भी बीमार रहती हैं। तो दक्षिण में यदि इस तरीके से गड्ढा बनाओ, ये दक्षिण हो गया, आगे तक गया हुआ है, तो दक्षिण का गड्ढा घर की महिलाओं का स्वास्थ्य खराब रखता है। यहाँ का दक्षिण भी नीचा, पश्चिम नीचा है, तो घर में अकाल मृत्यु भी होती है और स्वास्थ्य संबंधी कष्ट तो चलते ही रहते हैं इस घर के अंदर, ठीक है ना। ये आंगन है, इससे आंगन नीचा हो गया, ठीक है ना, आंगन भी मध्य में आ गया, इसके बाद ये डाउन है। कुल मिला के इस घर में बहुत वास्तु दोष है। इसका मतलब बोला जाए कि इसको ऐसा कर लो, ऐसा कर लो, इससे इससे कुछ नहीं होने वाला है। इसमें बहुत तोड़फोड़ करना पड़ेगी, फिर से इसको प्लानिंग करना, पर इसका फ्लोर लेवल बराबर करना पड़ेगा, मुर्गी फार्म को भी बराबर करना पड़ेगा, फ्लोर लेवल पूरा एक कर लें। और फिर ये जो ये कटफट दिख रहे हैं, यदि इनके पास ये रोड, इधर भी रोड है, ठीक है ना, तो चाहिए कि इस हिस्से को अलग कर लें, ये घर को इतना अलग कर लें, तो ये द्वार हो गया इनका दक्षिण अग्नि का, तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको यूँ कट मार के ऐसा कर लें, ये फ्लोर लेवल इसको नीचे कर लें, इसको बराबर कर लें, ये पूरा फ्लोर लेवल हॉल रूम के बराबर कर लें। फिर किचन इनका आ जाएगा उत्तर दिशा में। उत्तर दिशा किचन जो होता है उस घर की महिलाएं समझदार होती हैं, घर के पुरुषों को कमाने के लिए कम मेहनत करना पड़ती है, उसके लिए इनको इतना अलग कर लें, अलग करके ये हिस्से को तोड़ दें या इतना हिस्सा निर्माण कर लें या इसको तोड़ दें, तो ये ईशान कोण का ये कट खत्म हो जाएगा। यहाँ पूरा इसका फ्लोर लेवल बराबर कर देंगे तो ये पूरा सही हो जाएगा, ठीक है। और ये इसको, ये कट को इस तरीके से करके यूँ कर लें और यहाँ इसको सीधा कर लें यूँ, ये रास्ता ठीक है। यदि ये तिरछा इसको सीधा कर लें तो इनकी बहुत सारी समस्या यहाँ सल हो जाएगी। और ये जो सेप्टिक टैंक है इनको, ये सेप्टिक टैंक ये जो है यहाँ कहीं बना लें, उत्तर में यहाँ बना लें। पर यह ध्यान रहे कि यहाँ पर दीवार बना के इसको अलग करना है। अब इधर आने के लिए, इधर आने के लिए इनको अलग से कनेक्टिव, अब इनको टॉयलेट बाथरूम कैसे क्या, बहुत सारी बातें। अब इसके लिए क्या चाहिए कि सेप्टिक टैंक बंद कर दे, टॉयलेट बाथरूम इनमें से किसी रूम में निर्माण कर लें या इस रूम में यहाँ निर्माण कर लें और उसको कनेक्टिविटी यहाँ दे दो, सेप्टिक टैंक यहाँ बना लें यदि इनके पास जगह हो तो, ठीक है ना। या इस रूम को डिस्ट्रॉय करके यहीं टॉयलेट बाथरूम सेप्टिक टैंक बना लें, इस तरीके से प्लानिंग कर लें। यहाँ पर ये हिस्सा अलग कर लें और फिर इसका फ्लोर लेवल एक जैसा कर लें, जो भी फ्लोर लेवल है, तो इस तरीके से इनको कुछ राहत मिल सकती है। मुझे उम्मीद है कि ये समझ पाए होंगे तो अच्छी बात है, और आपको भी वीडियो अच्छा लगा होगा। नमस्कार।